जीवन में सबसे सरल और बुनियादी चीज आप ये कर सकते हैं कि हमेशा जीवन बनकर रहें। किसी खास तरीके से जीना जरूरी नहीं है, बस जीवित रहिए। बाकी सब कुछ, शरीर और मन भी जीवन के साधन हैं। ये जीवन में सुविधा लाने के लिए हैं, न कि जीवन पर हावी होने के लिए। सुविधा का काम होता है जीवन को आसान और बेहतर बनाना, न कि बिल्कुल हावी हो जाना। जीवन की मदद करना, न कि उसे जकड़ना। अगर आप जीवन के हर पल में ये जानते हैं कि आपके पास जो भी है, आपका शरीर और मन भी ये सुविधाएँ हैं, वे सिर्फ इस जीवन की मदद के लिए हैं, न कि इस पर हावी होने के लिए। तब देखें कि आप उदास कैसे होते हैं। तब जीवन अच्छे से चलेगा। आपको बस यही करना है। आप क्या हैं और क्या नहीं, ये फर्क पता हो। तब जो आप नहीं हैं उस चीज को आप एक अलग तरीके से पकड़ेंगे। बेशक ये चीज की प्रकृति से तय होगा। किसी फूल को एक तरह से पकड़ा जाएगा, अगर वो एक बर्तन है या एक कलम हो तो हम उसे अलग तरीके से पकड़ेंगे। क्या आप हर चीज पर एक जैसी पकड़ बनाएँगे? नहीं, ये उस चीज की प्रकृति से तय होगा। पर
Every kind of grip that you use, if you notice how you hold anything for that matter,
अगर आप हर तरह की पकड़ पर ध्यान दें कि वो पकड़ किस तरह की है, तो ये हमेशा संभव होता है कि आप उस पकड़ को ढीला कर दें। मान लीजिए कि आप कुछ पकड़कर अपनी पकड़ ढीली नहीं कर पाए, तब आपको परेशानी होगी। तो ध्यान दें कि जीवन में ऐसी कितनी चीजें हैं जिन्हें पकड़कर आप पकड़ ढीली नहीं कर पा रहे हैं। इन दो महीनों में आपको बस यही करना है, होशपूर्वक। किसी को मत बताइए, वे लड़ने लगेंगे। वे सोचेंगे कि आप उन्हें छोड़कर चले जाएँगे या आप संन्यास ले लेंगे। वे कुछ या कुछ सोचने लगेंगे। नहीं, अपने अंदर, बाहर कुछ भी करना जरूरी नहीं है। अपने अंदर आप उन्हें कैसे पकड़ रहे हैं, इसका एक सरल तरीका है। कल आप मर जाएँगे। मैं बहुत उदार हूँ, मैंने 24 घंटे दिए। हाँ, जीवन की प्रकृति ऐसी है, ये आपको 24 घंटे की गारंटी नहीं देती, पर मैं 24 घंटे दे रहा हूँ। कल सुबह आप मर जाएँगे।
हर हाल में आप हर चीज़ पर अपनी पकड़ ढीली करने लगेंगे, है ना? तरीका जो भी हो, आप पकड़ ढीली करने लगेंगे। क्या आपने हिंदी फ़िल्मों में देखा है? नहीं? आपने फ़िल्में नहीं देखी हैं? पकड़ ढीली हुई, इंसान गया। अपने शरीर पर से, अपने मन पर से, अपने विचारों और भावनाओं पर से अपनी पकड़ को बस थोड़ा ढीला करें। जीवित रहते हुए पकड़ ढीली करने से आप उमंग से भर जाएँगे। मरते हुए तो ऐसा हो ही जाएगा आखिरी सीन। तो इन दो महीनों का इस्तेमाल करें और हर चीज़ पर पकड़ ढीली करें। मैं थोड़ा अलग हूँ तो मैंने अपने तरीके से सीखा था। पर आजकल मैं देख रहा हूँ कि सभी गोल्फ ट्रेनर सिखा रहे हैं। जो लोग सीखने आते हैं, जो कई सालों से खेल रहे हैं, उन्हें भी कि पकड़ ढीली रखें, गोल्फ क्लब कसकर ना पकड़ें। वैसे मारना हो तो डंडा कसकर पकड़ा जाता है, पर ढीला पकड़ना ज़रूरी है। जो पहली बार साइकिल चलाते हैं, उनके साथ ऐसा होता है। वे ढीला पकड़ने से साइकिल अच्छी चलती है है ना? पकड़ ढीला करें, ज़िंदगी भी अच्छे से चलेगी। बहुत टाइट है। आपने नया साइकिल सवार देखा है, वो चला ही नहीं पाता। तो पकड़ ढीली करनी होगी।